प्यारे बच्चों, आज हम पांचवी कक्षा की द्वितीय भाषा हिंदी का तीसरा पाठ आत्मविश्वास पढ़ेंगे। बच्चों, ये कहानी भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी से संबंधित है। बच्चों, वीडियो को पूरा देखें ताकि जो पा, पाठ आपको अच्छी तरह से समझ लग सके। आओ बच्चों शुरू करते हैं। आत्मविश्वास क्या है बच्चों? आत्मविश्वास। आत्मविश्वास क्या होता है बच्चों? अपने ऊपर पूरा भरोसा होना। हाँ, एक बार किसी स्कूल का वार्षिक परीक्षा परिणाम घोषित किया गया। स्कूल के प्रिंसिपल ने पास विद्यार्थियों के नाम बोले और उन्हें पास होने की बधाई दी। एक विद्यार्थी प्रिंसिपल द्वारा बोले गए परिणाम से नाखुश था क्योंकि उसका नाम नहीं बोला गया था। उसने तुरंत खड़े होकर प्रिंसिपल से निवेदन किया। उसने कहा, सर, मेरा नाम नहीं बोला गया। प्रिंसिपल ने कहा, जिनका नाम नहीं बोला गया वे फेल हैं। किंतु वह बालक आत्मविश्वासी था। जब उसने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता तो प्रिंसिपल ने उसे पांच रुपए जुर्माना लगा दिया। उसके बार बार कहने पर प्रिंसिपल ने जुर्माना बढ़ाकर दस रुपए कर दिया, किंतु वह बालक अपनी बात पर अडिग रहा। इतने में स्कूल के क्लर्क ने प्रिंसिपल के पास आकर कहा, सर, क्षमा करें, आपको जो पास विद्यार्थियों की सूची दी गई थी उसमें एक विद्यार्थी का नाम टाइप होने से रह गया था। कृपया पास विद्यार्थियों की सूची में एक विद्यार्थी का नाम और जोड़ लें। यह वही विद्यार्थी था जो प्रिंसिपल से अपने पास होने का दावा कर रहा था। वह केवल पास ही नहीं था, अपितु उसके अंक भी कक्षा में सबसे अधिक थे। बच्चों, ये बालक और कोई नहीं था बल्कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जो भारत के पहले राष्ट्रपति बने। तो बच्चों, ये थी कहानी। आओ अब हम शब्दार्थ करते हैं, शब्दों के अर्थ। आत्मविश्वास। आत्मविश्वास क्या होता है बच्चों? अपने ऊपर भरोसा होना। वार्षिक। वार्षिक होता है बच्चों प्रति वर्ष होने वाला, मतलब सालाना।
घोषित क्या होता है बच्चों? ऐलान। प्रिंसिपल किसके, किसे कहते हैं बच्चों प्रिंसिपल? सीनियर सेकेंडरी स्कूल का मुखिया, मतलब प्लस टू स्कूल का जो हेड होता है उसको हम क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल। अडिग, ना डिगने वाला। क्षमा, बच्चों क्या होता है क्षमा? माफी। आगे बच्चों, परीक्षा वार्षिक परीक्षा का परिणाम किसने घोषित किया? बच्चों किसने घोषित किया था? क्लर्क ने, प्रधानमंत्री ने, प्रिंसिपल ने, राष्ट्रपति। किसने किया था बच्चों? प्रिंसिपल ने। भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे बच्चों? बताओ, जवाहरलाल नेहरू या महात्मा गांधी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या नरेंद्र मोदी? कौन थे बच्चों? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। विद्यार्थियों के पास होने पर प्रिंसिपल द्वारा उन्हें क्या दिया गया बच्चों? क्या दिया गया था? पुरस्कार दिया गया, बधाई, मिठाई या प्रमाण पत्र? हाँ बच्चों बोलो, क्या दिया गया? बधाई। शाबाश। हाँ, निम्नलिखित वाक्यों को पुनर्व्यवस्थित कीजिए। बच्चों जो ये वाक्य लिखा है, ये जो शब्द हैं आगे पीछे करके लिखे हमने, इनको सही करना है। बालक अडिग पर अपनी बात रहा, सीधा करके कैसे लिखेंगे बच्चों? बालक अपनी बात पर अडिग रहा। आगे है बच्चों, तोड़ पत्थर बच्चे मारकर फल रहे थे। तो सीधा कैसे होगा ये वाक्य? बच्चे पत्थर मारकर फल तोड़ रहे थे। अगला है बच्चों, विद्यार्थी का अर्थ क्या होता है? छात्र। तो वार्षिक का अर्थ क्या है बच्चों? वार्षिक हमने पढ़ा, इसमें शब्दार्थ में पढ़ा था अभी, रोजाना, महीनावार, सालाना या साप्ताहिक। क्या होगा बच्चों? सालाना। नित्य शब्द का अर्थ क्या है बच्चों? नित्य नृत्य, प्रतिदिन, नाप या नृप। क्या होता है बच्चों? प्रतिदिन। विद्यार्थी का नाम वार्षिक परीक्षा परिणाम में घोषित क्यों नहीं किया गया? क्योंकि वह फेल हो गया था, या वह देर से आया था, या वह अनुशासनहीन था, या उसका नाम सूची में टाइप होने से रह गया था। कौन सा आएगा बच्चों? उसका नाम सूची में टाइप होने से रह गया था। हाँ, निम्नलिखित वाक्य को शुद्ध करके लिखो बच्चे। ए देखो बच्चे गलत लिखा है, स्कूल गलत है, परिणाम को बड़ी की मात्रा लगाई है, तो हमने सीधा साफ करके लिखना है इसको शुद्ध करके। कैसे लिखेंगे? एक बार किसी स्कूल, बच्चों ए के ऊपर अभी भी मात्रा नहीं है, आधा स है, र को छोटी की मात्रा है, तो ऐसे ये शुद्ध हो गया। ये एक बार किसी स्कूल का परिणाम घोषित किया गया। अगला है बच्चों, निम्नलिखित शब्दों को अलग अलग वाक्यों में प्रयोग करते हुए अर्थ स्पष्ट करें। बच्चों पास, निकट, एक पास उत्तीर्ण भी होता है, एक जैसे शब्द है लेकिन इनका अर्थ अलग अलग है। कैसे?
पास निकट, मेरा घर स्कूल के पास ही है। अगला बच्चों, पास उत्तीर्ण मतलब क्या है? मैं चौथी कक्षा में पास हो गया। अगला बच्चों, जग, ये भी जग है, ये भी जग है, एक जग जग होता है जो पानी वाला जग होता है, एक जग संसार होता है। हाँ तो देखते हैं, इस जग में पानी भर दो, ये बच्चों जग शब्द आ गया। अगला क्या है? सारे जग में मतलब जग क्या? संसार, सारे संसार में भारत देश न्यारा है। अगला बच्चों, भाग, पुलिस को देखकर चोर भाग गया। भाग, एक भाग और है, संख्या 500 को 10 से भाग करो। तो बच्चों ये अलग अलग अर्थ हैं इनके, लेकिन शब्द एक ही है। तो इसके बारे में आपने अभ्यास करना है। आगे बच्चों, नीचे गुरमुखी और देवनागरी लिपि में दिए गए शब्दों को पढ़ो और हिंदी शब्दों को लिखने का अभ्यास करो। बच्चे अभ्यास करना है आपने। मैंने पहले भी आपको बताया था, गुरमुखी मतलब पंजाबी भाषा है और देवनागरी क्या है, हिंदी भाषा। तो स्कूल कैसे लिखना है, विद्यार्थी, राष्ट्रपति, भारत, पास, आत्मविश्वास, नाखुश, तुरंत, इन इन सभी को लिखने का अभ्यास करना है बच्चों पंजाबी में और हिंदी में, खासकर हिंदी में अभ्यास करना है आपने। हाँ, नीचे एक ही अर्थ के लिए पंजाबी और हिंदी भाषा में शब्द दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से पढ़ो और हिंदी शब्दों को लिखो। सालाना क्या होता है बच्चों? वार्षिक। परीक्षा, परीक्षा। श्रेणी, कक्षा। नतीजा क्या होता है बच्चों? परिणाम। ऐलान क्या होता है बच्चों? घोषित। आगे है बच्चों, पढ़ो, समझो, लिखो। बच्चों मैंने पहले पिछली वीडियो में आपको बताया था, ये जो लाइन लगी होती है नीचे को, इसको बोलते हैं हलंत। हलंत मतलब ये आधा अक्षर हो गया, तो क्या हो गया? आधा। त म आतम स्क द क न क, सभी को हलंत लगा तो आधे आधे अक्षर हो गए। अक्षर स्कूल, द्वारा, क्य, क्योंकि, नंत, तुरंत, कल, क्लर्क, देखो आधा शब्द, आधा अक्षर हो गया ये। तो इसी तरह बच्चों क श क्ष श ट, बच्चों देखो उसमें श भी आधा है, ट भी हलंत लगा हुआ है। राष्ट्र, न द, राजेंद्र, प र प्र, द द्य, प्रसाद, प्रिंसिपल, विद्यार्थी। तो बच्चों इनको समझना है <clears throat> और इनको लिखने का अभ्यास करना है बार बार। आगे है बच्चों, वार्षिक परिणाम सुनकर एक विद्यार्थी खुश क्यों नहीं था? क्यों नहीं था बच्चों? क्योंकि सूची में उसका नाम ही नहीं था। हाँ, तो क्या है? क्योंकि वार्षिक परिणाम में प्रिंसिपल द्वारा उस विद्यार्थी का नाम नहीं बोला गया था, इसलिए वो खुश नहीं था। उस विद्यार्थी ने प्रिंसिपल से क्या कहा? बच्चों उस विद्यार्थी ने प्रिंसिपल से कहा कि वार्षिक परिणाम में उसका नाम नहीं बोला गया। प्रिंसिपल को अपनी गलती का अनुभव कब हुआ? हाँ, तो जब स्कूल के क्लर्क ने कहा कि वार्षिक परिणाम की सूची में एक नाम टाइप होने से रह गया है और ये नाम उसी बालक का था।
हाँ जिसका नाम पास विद्यार्थी में नहीं बोला गया था, उस बालक का क्या नाम था बच्चों? उस बालक का नाम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद था। बड़ा होकर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किस तरह प्रसिद्ध हुए? तो बच्चों, बड़ा होकर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति बने। आगे बच्चों, वाक्य बनाने हमने आत्मविश्वास, बालक आत्मविश्वासी था, सूची सूची में बालक का नाम नहीं था, नाखुश, फेल होने के कारण राम नाखुश था, निवेदन, मैंने प्रिंसिपल से निवेदन किया, जुर्माना, कल स्कूल ना आने के कारण अध्यापक ने मुझे दस रुपये जुर्माना लगाया। राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति थे। कृपया कृपया मेरी मदद कीजिए। ये थे बच्चे वाक्य बनाने हमने। नेक्स्ट है बच्चों, इन्हें जानो, स्कूल क्या होता है, पाठशाला, वार्षिक, सालाना, बधाई क्या होता है, मुबारक, परिणाम, नतीजा, विद्यार्थी, छात्र, अंक, नंबर, शब्द अर्थ है बच्चों ये। हाँ ये है बच्चों विपरीत शब्द मतलब उल्ट शब्द, अपोजिट, फेल का पास, पास दूर, अधिक कम, जोड़ घटा। बच्चों ये अंतर समझना है, एक जैसे शब्द लिखे हैं लेकिन इनका जो अर्थ है वो अलग अलग है। क्लर्क ने प्रिंसिपल के पास आकर कहा, पास मतलब निकट, वह बालक अपने पास होने का दावा कर, पास मतलब उत्तीर्ण। उस बालक के सबसे अधिक अंक, अंक मतलब क्या होता है बच्चों, नंबर थे। बालक मां के अंक में बैठा था, अंक बच्चों गोदी भी होता है। आगे बच्चों रचनात्मक अभिव्यक्ति, इसमें क्या है बच्चों, चित्र देखकर नीचे दिए गए शब्दों की सहायता से वाक्य पूरा करो। आत्मविश्वास के बल पर एक हाथ से अपाहिज व्यक्ति उठा सकता है, क्या उठा सकता है बच्चों, भार उठा सकता है, उसमें आत्मविश्वास होना चाहिए। अंधा व्यक्ति पढ़ सकता है, क्या पढ़ सकता है बच्चों, किताब, किताब पढ़ सकता है, क्योंकि उसमें आत्मविश्वास होना चाहिए। एक पैर से अपाहिज व्यक्ति भी सकता है, क्या क्या कर सकता है बच्चों, खेल सकता है। तो बच्चों ये थे हमारे कहानी। Thank you.